असलाम अलेकाइब बड़ी आयम अजीम जैसा कि आप लोग जानते हो आज एद का दिन है आई मीन एदुला साथ तो अभी नमाज के लिए चाना है और नमाज में सिर्फ आदा घंटा बचा है नमाज है साड़े साथ बजे और हमें पहुशना है है मस्जेड लेट स को नमाज के लिए निकल चुके हैं नमाज खड़ी होने में सिर्फ आदा घंटा बागी है और गया है जैसे के नमाज के जाते हुए तक्बिरात पड़ते हुए जाते हैं तक्बीर कुछ यह है लाह हुए अकबर लाइलह इलाला वह ऐख बर लाह हुआ उन तो अब हम पहुशने वाले मजज़द और उपर हशाम साब आपको दिग्गा होगे तो जी इत नमाज कतम हो गई है और हम जा रहे हैं घर की तरफ पिकॉस एक रास्ते से आते हैं दूसरा रास्ता बदलते हुए जाते हैं और एक बात बताना हुए भूल गया था के तक्बिर परते हुए आते हैं तक्बिरात परभते होगे जाते हैं तो बस रास जाते हैं लाद के पाद अब आप सब लोहों को वहिए बहुराऊने के लिए अब ब्रेक के बाद नमाज कतम होने के बाद अब ये जैसे के पीछे कुर्बानी के सिर्सला जा रही है आपको मेरे पीछे दिख रहा होगा बट मैं इतना थोड़ा सा हाइट करूँगा विकॉस यूनो सैंसर्शिप समझते हो यार समझते हो सब तो इसको हाइट करना पड़ेगा और जितना बस जितना कर सकते हैं तो पीछे कुर्बानी हो रही है तो मैं वाफसे घर के तरफ जा रहा हूँ और जब कुर्बानी हो जाएगी तो हमें पता चल जाएगा हम थोड़े देर में वापिस आ जाएंगे इदर और अभी बात कुछ यह है यार के साथ-साथ आज फ बात करनी है बहुत इंबॉडन बात है तो वह बात हम करेंगे इस व्लॉग के एंड में सो अभी तो व्लॉग का आवाज है आप सब लोगों को एद की मुबारक बात है अहाँ शेर शायरी तो मिलता हूँ थोड़े देर में आप तो जी कुर्बानी के सब्सला जा रही है औ कि इस बार मैं खुद से नहीं गुषा किसी काम में याई मीन की कुर्बानी करने में बगॉस हर साल ऐसा होता है कि मैं नमास पड़के आता हूं शेंज करता हूं और कुर्बानी के अंदर लग जाता हूं तो टाम बलकुल नहीं मिलता है बट इस बार मैंने सोचा इस बर मु है फुल टाइम इंजुआ है यानि के एक सीन ओन है तो बस यहां से फारिक हो जाएं फिर आप लोग उससे फॉर्टी नगस के बारे में एक बहुत इंपॉर्टन बात करनी है ठीके बहुत ज्यादे इंपॉर्टन बात है कि आज फर्स्ट अगस्ट आज आई सी यू तोड़ी कपड़े पहने वेते हैं और वो कपड़े गंदे हो जाएंगे क्योंकि अभी थोड़ा सा गोश्का काम करना है मश्बूरान मश्बूरान आपके भाई को उसना ही पड़ेगा इन काम में तब यह काम होगा तो इस वजह से हमें बोला कि जाओ भाई पहले चेंज कर लो और काम शुरू करते हैं तो बस जा रहे हैं जहां पर कुर्बानी हुई है उस पोजिशन पर बहुशने वाले हैं तो जल्दी से जाते हैं और पर आप लोगों से मिलेंगे थोड़ी सी तेरे बात देखते हैं जब हमें टाइम मिलता हैं तो तो जी आगाज है दोबारा से क्योंकि हम बिजी हो गए थे आई मीन डिस्टिब्यूशन में उसके बाद थोड़ा बहुत जो टाइम बिला वो हम सो गए और जब सोके उठे तो फिर हमने का चलो थोड़े पार्क चलते हैं और जैसे कि आप लोग मेरे पीछे व्यू देख हो मैं एक पार्क में बैटा हूं अपने नियर भाए और मैंने का चलो यहीं पर बैटके थोड़े सी आप लोग से बाते कर दो बातें कुछ हुआ है कि जो के मैं सुबह से कह जा रहा हूं 14 अगस के हावारे से एक इंपोर्टेंट बात करनी है तो वह बात कुछ है कि 14 अगस अब टाइटल आएगा नुकास से पहले टाइटल आएगा यहां नुकास शुरू करने से पहले एक इंपोर्टेंट बात बात कुछ है कि वीडियो अब जो हमारी अप्लोड होंगी आइमीन 14 डेस की 14 वीडियो उसके अंदर हमारा कोई फिक्स टाम नहीं है आइमीन चोटी हो सकती है वीडियो बड़ी भी हो सकती है और डेली वेसिस पर अपलोड होगी सबसे बड़ी बात यह तो जी टाइटल एफस नुकात का वफाकी तरसका आइन यान जो होगा वफाकी तरसका होगा तो नुकात है आइन का आइन वफाकी तरसका होगा जिसके अंदर सूबों क वह ज्यादा से जादा खुद मुखतारी दी जाए हम तो जैसा क्या आप जानते हो में हमारे सुब्द मुखतार है पूरा फॉलू हुरा है यह पेला ही नुकात यहां पर हमारी यह पूरा तरह से फॉलू हो रहा है तो अब बार्य आते हैं इस वीडियो को END करने की falta नुकात आज को नुकात चोड़ा था तो जादा इस पर discussion नहीं है और आने वाले नुकात पर discussion भी important होगी तो अब इस वीडियो करते हैं and I see you in the next video और आप लोगों बहुत बहुत एद मुबारक और परस यार एंड करो ओके जी अला हाफिस तुझी जो पहला नुकात का टाइटल है वह है वफा की तरस का आइन यानी उर्दू में पूरी गुफ्ट सुगू यूनियो उर्दू का लेवल चेक करो आप लेवल अपडेट इट